चलिए सर क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्या कहता है। कहता है, मिला क्या आपके बुक में? मैं बुक में होगा जरूर ये, क्योंकि मैंने पहले भी कराया हुआ है, या प्रैक्टिकल में हो कहीं भी हो, चलो कोई बात नहीं, क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है द फॉलोइंग सेलेक्ट इंफॉर्मेशन आपका क्वालिटी प्रोडक्ट लिमिटेड 31 मार्च का गिवन है। सर इसके पास क्या है, पहले से इक्विटी शेयर है, और आप देखेंगे ये equity share fully called up नहीं है, मतलब फुल्ली पेड अप नहीं है, इसमें से कुछ लोगों ने पैसे नहीं दे रखे हैं। पॉइंट, प्रेफरेंस शेयर 1 लाख है, सिक्योरिटी प्रीमियम पहले से 5000 है, जनरल रिजर्व पहले से 4000 है, सरप्लस पहले से 85,000, ऊपर नीचे हो गया क्या ये? 1 2 3 4 5 6 होना चाहिए, एक अमाउंट मिसिंग हो गया क्या? किसी के पास है बुक में? मिला? एक मिनट, 1 2 3 4 5 6, 50,000 है जनरल रिजर्व, 40,000 है सरप्लस, 80, हाँ क्या नहीं लिखा? ये 2 4 5 ही अमाउंट है ना यहाँ पे। अच्छा तो ये एक अस्सी तो है, दो बीस थोड़ी होगा। 1 लाख है, है, 5,000 है, है, 50,000 है, 50 नहीं है, और 50 पता है क्या है? जनरल रिजर्व। ये अमाउंट यहाँ लिखा नहीं है, 50,000 जनरल रिजर्व मिसिंग है इसमें, मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है ना, ये यहाँ जाना चाहिए। चलिए जी, property plant and equipment, investment, face value and और भी चीजें दे रखा है। नीचे मेन मुद्दे की बात तो ये है, as पर agreement with the preference share holder the director decided to redeem preference share 1 April 2020। यानी डायरेक्टर ने डिसाइड किया कि 1/4/2020 में हम प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर लेंगे एट अ प्रीमियम। तो भैया जो हमारा था वो 12% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल था, दैट इज कितने का था, 1 लाख का था। इसके ऊपर हम 10% का क्या लेंगे sir, security premium, that is 10,000, यानी हमें 1,10,000 रुपए का इंतजाम करना है इंक्लूडिंग प्रीमियम। आगे कहता है it was also decided utilise profit to the minimum extent possible for purpose of redemption. और ये बोलता है कि भैया हम जो अपने रिजर्व हैं उसका कम से कम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, ज्यादा नहीं करेंगे, कम से कम।
The board decided sell certain investment whose face value 31 मार्च 20 में दैट इज 50,000। एक हमने इन्वेस्टमेंट बेच दिया जिसका वैल्यू एक चार ही मान लो आप, 2020 में कितने का फेस वैल्यू था 50। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो इन्वेस्टमेंट हमारे पास 1 लाख का फेस वैल्यू था जिसकी कीमत कितनी है 80 है, ठीक है। तो उसके हिसाब से इसने सारा का सारा नहीं बेचा, उसने कितने बेचे, सिर्फ उसमें से 50,000 का बेचा है। इस पे भी जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे देखेंगे। And issue fresh equity share premium 20% to finance the redemption. बोला गया भैया रिडम्पशन यानी शेयर होल्डर को अगर आपने पैसे देना चाहते हो तो उसके लिए आप फ्रेश इशू से इकट्ठा करो, क्योंकि यहाँ पे देखोगे आपके पास पैसा तो है या नहीं है, यानी आपको 1,10,000 इंतजाम करना है, ठीक है। लेकिन एक जगह से और पैसा आएगा, जो बच्चा ध्यान से पढ़ रहा होगा वो बता दो एक जगह और कहाँ से पैसा आएगा, बताओ फटाफट से। नहीं पैसा आएगा कैश, बताइए। चलिए देखते हैं, हमें प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट कितना करना है सर, बताइए। नहीं चलिए लाइव में पूछते हैं। मैंने बोला हमें पैसा कितना, पैसा देखो रिजर्व और पैसा देना अलग चीज है, सीआरआर क्रिएट करना और वो चीजें अलग चीज है। मैंने बोला भैया इसको 1,10,000 पेड करना है तो इससे तो पैसे देंगे। अब 1,10,000 के लिए इसने बोला कि अगर आपको पैसे नहीं है तो आप फ्रेश इशू कर दो। तो अगर आप देखोगे तो बोलोगे सर आप 1,10,000 के शेयर इशू कर दो, इसको दे दोगे पैसे, लेकिन हमें उतने ही फ्रेश इशू करने हैं जितने पैसे हमारे कम पड़ रहे हैं। तो आपको ये बताना है कि आपके पैसे एग्जैक्ट में कितने कम पड़ रहे हैं, सीआरआर वाले पॉइंट से नहीं, पैसे की बात कर रहा हूं मैं, इन्वेस्टमेंट, क्योंकि इन्वेस्टमेंट बेचने के बाद पैसे आएंगे, फिर फाइनल कैलकुलेशन निकालोगे कि कितने कम पड़ रहे हैं, कितने कम पड़ रहे हैं, देन कंटिन्यू कर सकते हो। बात समझ में आ रही है मेरी आपको, समझ रहे हो बात? इन्वेस्टमेंट से, ठीक है, दक्ष ने भी बता दिया इन्वेस्टमेंट से सर, ओके। तो अभी इन्वेस्टमेंट का देखेंगे क्या है। अब इन्वेस्टमेंट कहता है आगे the investment were sold loss 5%। तो मुझे कोई भी बच्चा बता दे, एक भी बच्चा बता दे कि मैंने इन्वेस्टमेंट कितने का बेचा है, इन्वेस्टमेंट कितने का बेचा है बताइए। 50 का तो था वो, बेचा नहीं है, बाद में उसने 5% के लॉस पे बेच दिया उसको। हाँ तो बताइए इन्वेस्टमेंट। दक्ष का जवाब आ गया है, और भी बता दीजिए।
जितने बच्चे लाइव हैं सभी बताइए फटाफट। चालीस तो नहीं है। देखिए इन्वेस्टमेंट का फेस वैल्यू क्या था, देखो आप जिस हिसाब से इस चैप्टर को कितने, सभी के पास बुक तो है ही, बुक तो ले लिया, कितने बार क्वेश्चन कर लिए, नहीं करें तो आपको दिक्कत हो जाएगी देखो पेपर में। अब क्योंकि मैं थोड़ा फास्ट लेके चलूँ, आप सभी को मैं पहले ये चीज़ बोल दूँ, नहीं तो भैया आप पूजा पाठ करते रह जाओगे और पेपर निकल जाएगा। फेस वैल्यू एक लाख का है, जो कि आज के डेट पे इसकी कीमत अस्सी हजार का है। इसने बोला फेस वैल्यू का पचास हजार मैं बेच दूँगा, यानी फेस वैल्यू का देखा जाए पचास हजार बेचेगा तो फिफ्टी परसेंट बेच रहा है, तो जो फिफ्टी परसेंट हिस्सा होगा वो हमारा अस्सी हजार है, तो इसका फिफ्टी परसेंट अगर हिस्सा निकाले तो चालीस का ही बचा। लेकिन बोला भैया ये चालीस का भी नहीं बिक रहा, जितना आपके बुक वैल्यू है उससे तो कितने परसेंट लॉस में बिक रहा है, पाँच परसेंट। तो पाँच परसेंट इसका निकालोगे दो हजार, तो दैट इज आपका बिका कितने का, थर्टी एट थाउजेंड का। अब लॉस बता दो कितना हुआ, लॉस कितना हुआ इसी का, सिर्फ इसी का लॉस कितना हुआ, लॉस बताइए, कौन बताएगा लॉस, लॉस बताइए। यस, बारह हजार रुपए का लॉस हुआ। दस का ये भी तो लॉस है भैया, पहले पचास वाला सामान तो तुम्हारे चालीस में चले जाते, तब भी दस का लॉस था, और दो हजार का लॉस बढ़ गया, यानी लॉस जो होगा आपका टोटल ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज का होगा। पहले ये बात समझ में आ रही है आपको, क्योंकि आपके इन्वेस्टमेंट की कीमत कितनी है और आप बेच कितने में रहे हो, अस्सी। अगर आप कुछ भी ना करो तब भी तो आपका लॉस दिख ही रहा है आपको आधे में। यहां तक समझ में आया कितने का लॉस आ गया आपका, बारह हजार रुपए का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। After redemption board of director decided one bonus share hundred rupees each every five, यानी पांच के बदले एक बोनस शेयर देंगे। और मेन पॉइंट यहां से शुरू होता है, यहां तक की कहानी सारी आपको पुरानी लगेगी। अब कहानी में ट्विस्ट क्या आता है, इसमें से सौ preference share holder were to not be traceable, मतलब सौ प्रेफरेंस शेयर होल्डर ऐसे हैं, बोलते हैं ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गए, मिल ही नहीं रहे, हम पैसे लेके बैठे हैं क्योंकि हमें टोटल एक लाख रुपए वापस करने हैं, जो कि नंबर के अगर पॉइंट से काउंट करें तो हमारे कितने हैं, हजार, हजार शेयर होल्डर के हमें पैसे रिटर्न करने हैं, लेकिन जिसमें से सौ तो हमें नहीं मिले, ट्रेस ही नहीं कर पाए। अब क्वेश्चन मार्क बनता है हमारा, अब सीआरआर सर हम नौ सौ के हिसाब से बनाएँ क्वेश्चन देखना, जो क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके माइंड में नहीं है तो होने चाहिए, क्योंकि हमें टोटल कितने रिडीम करने हैं नंबर की बात करें तो कितने? हजार, तभी तो एक लाख बनेंगे, जिसमें से सौ तो हमें नहीं दिखे तो बचे कितने? एक क्वेश्चन रेज होता है कि सर क्या आप सीआरआर 900 के अकॉर्डिंग चलोगे, फ्रेश इशू 900 के अकॉर्डिंग चलोगे, मिनिमम जो आपको फाइनेंस करना है 900 के अकॉर्डिंग चलोगे, या सब कुछ आप हजार के अकॉर्डिंग चलोगे? तो जवाब है जब नॉट ट्रेसेबल होता है, इसका कुछ भी नहीं करना होता, सारा हम किसके हिसाब से चलेंगे, अपने फाइनल के हिसाब से चलेंगे। ठीक है, अब हमारा अड़तीस हजार, अब हम थोड़ा सा फाइनेंस की बात कर लें। चलो नेक्स्ट पेज पे भी ले जाऊंगा मैं क्वेश्चन को। मैं पहले सभी बच्चों को क्वेश्चन समझ में आया या दोबारा एक बार और समझा दूं? एक बार और समझा दिया जाए क्वेश्चन। चलो आप कह रहे हो तो एक बार और समझा देते हैं क्वेश्चन को। और ठीक है, आपको घर पे भी समझना है, आपको टेन ईयर के अंदर खूब सारे इस टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो एग्जाम में आए हुए हैं पहले। एक बार और समझा देते हैं आपको क्वेश्चन, और इस बार थोड़ा बड़ा कर देते हैं, मेरे हिसाब से बच्चों को शायद नहीं दिख रहा होगा ये। ठीक है, अब बड़ा करके और थोड़ा सा फिर उसके अकॉर्डिंग लेके चलते हैं। चलिए, सबसे पहले हमारे पास मुद्दे की बात, जो जो चीजें ध्यान रखने वाली है वो उस पर मैं मार्क करता हूं। ये भाई हमारा equity share fully paid up नहीं है। प्रेफरेंस शेयर हमें कितना रिडीम करना है साहब? प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है एक लाख, और एक लाख अगर रिडीम कर रहे हैं और एक की कीमत कितनी है सौ, तो नंबर की अगर हम बात करें तो भैया प्रेफरेंस शेयर हमें रिडीम करने हैं कितने, एक हजार। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूं कि हमें twelve percent preference share capital redeem करना है, और जो रुपीस के टर्म्स में देखा जाए तो एक लाख है, और नंबर के टर्म्स में मैंने लिख ही दिया कितना होगा, एक हजार है। जनरल रिजर्व है, सिक्योरिटी प्रीमियम है, जनरल रिजर्व में एक अमाउंट मिसिंग है पचास हजार, जो कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि भैया ये पचास हजार यहाँ पे है, मेरे क्वेश्चंस में गलती है जो कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है। आगे सरप्लस, क्रेडिटर, एसेट्स वेसेट्स सारी चीजें हैं। कहता है as per the agreement which the preference share holder, हमारी और प्रेफरेंस शेयर होल्डर के बीच में पहले ही एग्रीमेंट हो चुका था कि the director decide redeem, the director decide करेगा कि उसे रिडीम करेगा एक अप्रैल 2020 में, तो डेट इतना मायने नहीं रखता, वो रिडीम एक अप्रैल 2020 में करेगा। आगे कहता है टेन परसेंट प्रीमियम पे करेगा, इसका मतलब भैया प्रेफरेंस शेयर होल्डर मैं तुझे एक लाख नहीं दूंगा, इसके ऊपर मैं तुझे सिक्योरिटी प्रीमियम भी दूंगा, और कितने परसेंट सिक्योरिटी प्रीमियम देने वाला हूं, दस परसेंट, दैट इज आपका आएगा बनेगा दस हजार, यानी टोटल तुम्हें पैसे देने हैं हमें एक लाख दस हजार। ये क्या है सर, पैसा देना है, ये पैसा देना है, समझ रहे हो बात।
टोटल एक लाख दस हजार। Now it was also decided, इसने डिसाइड किया utilise profit of the minimum. इसने डिसाइड किया कि भैया हम ना कम से कम रिजर्व एंड सरप्लस यूटिलाइज करेंगे। जनरली ऐसे पॉइंट्स को आप इग्नोर भी करके चलो तब भी काम बन जाता है। हमेशा हम मिनिमम ही करते हैं। जब कुछ हाथ पैर, जैसे कि हमने फ्रेश इशू मान लो मैंने पचास हजार कर दिया और सीआरआर बनाने की बात करूं तो अब भैया पचास हजार तो आपको बनाने ही पड़ेंगे ना सीआरआर, उससे कम तो बना ही नहीं सकते। तो ऑलवेज हम मिनिमम ही करते हैं। Extent possible for the purpose of redemption, redemption करने के लिए बोर्ड ने डिसाइड किया कि हम अपने इन्वेस्टमेंट को बेच देंगे, दोज फेस वैल्यू हमारा इकतीस मार्च को पचास हजार। बोलता भैया तुम्हारे पास कितने की इन्वेस्टमेंट पड़ी है, एक लाख का, इसमें से हम पचास हजार के इन्वेस्टमेंट बेच देंगे। तो अगर ये एक लाख की इन्वेस्टमेंट की वैल्यू ये है तो हम बेचने कितना जा रहे हैं, इधर से आप काउंट करोगे तो कितने होंगे, चालीस हजार। समझ रहे हो मैं क्या बताना चाह रहा हूं, क्लियर है यहां तक सभी को? इसके बाद क्या कहता है, issue fresh equity share twenty percent premium finance for the redemption. और जो आपको ये पैसे की जरूरत कम, जितना भी कम पैसा पड़ेगा उसके लिए आप क्या करना, फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर देना, और वो भी बीस परसेंट प्रीमियम पे। चलो जी, द इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया आपने कितने, पांच परसेंट के लॉस पे। तो मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो इसके काफी तरीके से कैलकुलेशन हो सकता है, लेकिन मैं सिंपल कैलकुलेशन अगर लूं तो भैया हमारा एक लाख का था, एक लाख का था और एक लाख में से एक लाख का था, बना कितने, पचास हजार। और इधर देखे तो बना कितना, पचास हजार। अब पचास हजार और पचास हजार, ठीक है। लेकिन इसी इन्वेस्टमेंट के ऊपर हमारा जो कॉस्ट प्राइस है दैट इज है अस्सी हजार। कितने हैं, अस्सी हजार। अस्सी हजार को ही अगर मैं दो पार्ट में बांट दूं, क्योंकि ये एग्जैक्ट देखोगे तो इसका फिफ्टी परसेंट है, तो ये आ जाएगा चालीस हजार, फिफ्टी परसेंट। और चालीस हजार हमारे पास नई बैलेंस शीट भी बनानी है इस क्वेश्चन में, बैलेंस शीट भी, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि हमारे पास चालीस हजार बच जाएगा और चालीस हजार का बिक जाएगा। लेकिन बोला भाई चालीस हजार का चालीस में मत बेचना, दो परसेंट के लॉस पे बेचो। कितने परसेंट, पांच परसेंट के लॉस पे, पांच परसेंट के लॉस पे दो हजार, यानी थर्टी एट। इन्वेस्टमेंट बची हुई है, अभी बैलेंस शीट भी बनाना है, इसलिए सब कुछ ध्यान में रखना है आपको कि अभी भी हमारे पास चालीस हजार की इन्वेस्टमेंट है। जब नई बैलेंस शीट बनाऊंगा तो उसमें रिफ्लेक्ट होगा फेस वैल्यू पचास हजार और बाहर की साइड रिफ्लेक्ट होगा चालीस हजार।
ठीक है, चलिए आगे कहता है after redemption the board of decide to the bonus issue सौ रुपए का एक, भैया शेयर जो भी सौ का था बोनस भी सौ का किया, हर पाँच के बदले देगा ये, ठीक है, शेयर हेल्ड, और उसमें से हंड्रेड प्रेफरेंस शेयर जो था नॉट ट्रेसेबल, मतलब उनके पैसे हमें देने गए लेकिन नहीं मिला। तो सारा काम करने के बाद हमें पता चला कि ये नहीं मिला, तो हम तो सारा काम पहले ही कर लेंगे, जब पेमेंट करना होगा तो सौ शेयर के कम पेमेंट कर देंगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बैंक से। आगे कहता है assume that the formalities of relating to the redemption issue bonus share सब कुछ पूरी करी गई है, ऐसा नहीं कि कोई कंप्लायंसेस नहीं किया गया है। Request show the necessary journal entry करिए, बुक्स ऑफ द आपका quality product limited and also prepare the summarise the balance sheet of the company, और आपको एक बैलेंस शीट भी बना के दिखानी होगी। तो भैया सबसे पहले हमने जो इन्वेस्टमेंट बेचा वो बेचा अड़तीस का, तो पैसा हमारे पास कैश आ गया इन्वेस्टमेंट बेच के कितना सर थर्टी एट का, क्योंकि सीआरआर जब तक क्रिएट नहीं कर सकते जब तक हमें ये नहीं पता चल जाए कि हमने कितने फ्रेश इशू करने कर दिए हैं, और फ्रेश इशू हमें तब तक पता नहीं चल सकता जब तक ये ना पता चल जाए कि तुम्हारे पैसे कितने कम पड़ रहे हैं। तो अब सबसे पहले अगर मैं यहाँ पैसे कमी की बात कर लूँ इंक्लूडिंग प्रीमियम, तो कितने पैसे कम पड़ रहे हैं सर? Thirty eight thousand, that is seventy two, यानी सर हमें सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज कैश की जरूरत है। तो हम फ्रेश इशू जो करेंगे सर वो करेंगे सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज चाहिए और एक शेयर एक सौ बीस का होना चाहिए, तो नंबर पता चल जाएगा। यानी सर छह सौ शेयर आपको फ्रेश इशू कर दोगे ना तो आपका बहत्तर हजार का इंतजाम हो जाएगा। छह सौ शेयर का मतलब रुपीस के टर्म्स में बात करें तो साठ हजार रुपए का शेयर। सर अब सीआरआर वगैरह की बात कर लेते हैं सर, हमारा, हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने हैं सर, क्योंकि फेस वैल्यू से काम चलता है एक लाख, एक लाख में से तो भैया साठ हजार रुपए का तुम क्या कर रहे हो, इक्विटी शेयर इशू कर रहे हो, क्योंकि यहाँ सिक्योरिटी प्रीमियम इंक्लूड करना है नहीं करना, नहीं करना, यहाँ सिर्फ किसका काम चलेगा, फेस वैल्यू का। तो बाकी कितने बच गए सर, चालीस हजार। तो चालीस हजार रुपए आपके बच गए, जिसको आप क्रिएट क्या करोगे सर, सीआरआर। और चालीस हजार आप जनरल रिजर्व से ले लो, कहीं से भी ले लो, वो आपकी इच्छा बनती है। तो हमारे पास जनरल रिजर्व में वैसे ही पचास हजार है और बारह हजार का नुकसान है जो कि सरप्लस से सेटअप हो जाएगा। तो हमारे, हम इसको जीआर से कर देते हैं। किससे कर देंगे सर, जीआर से। पहले तो वर्किंग नोट आप ये समझ, यहाँ तक वर्किंग नोट समझ में आया। यानी दो, दो मतलब दो पॉइंट्स हैं जो कि अलग थिंक करना है, पैसे देने के लिए अरे एक अलग कैलकुलेशन और सीआरआर के लिए अलग कैलकुलेशन। ठीक है, यहाँ तक बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट? देख लो आप जनरल एंट्री देखो, बस समझने की फेर है, जनरल एंट्री तो फट।
सर कैश बता दो फिर से, कैश बताना है फिर से। देखो कैश वाला पॉइंट मैं बिल्कुल अलग से कलर कर देता हूं ताकि आपको अच्छे अच्छे से दिखे। ये लो इसको कर देते हैं व्हाइट, ठीक है। अब हुआ यूं कि सबसे पहले हमें टोटल पैसा ये देना था, ये तो सबको समझ में आया, जिसमें से अड़तीस हजार तो हमारे पास आ ही गए पैसा। कहाँ से आया सर अड़तीस हजार? इन्वेस्टमेंट बेच के आया। तो इसका मतलब सर मुझे अब बहत्तर हजार रुपए देने, इंतजाम करना है, देने नहीं इंतजाम करना है, ये समझना है। ऐसा नहीं कि भाई बहत्तर ही दूंगा तेरे को, अब दूंगा तो मैं पूरे एक दस, लेकिन मुझे इंतजाम कितना करना है सर? बहत्तर हजार। बहत्तर हजार इंतजाम करने के लिए मुझे प्रेफरेंस शेयर इशू करना, इक्विटी शेयर इशू करना पड़ेगा, जिसकी कीमत एक सौ बीस है। तो अगर मैं बहत्तर हजार को एक सौ बीस से डिवाइड करूं तो एक मेरे पास सर्टेन नंबर आ जाएगा। आपने अदर देन कैश में करा था ना कि अगर आपको इतने रुपए की मशीनरी खरीदने हैं तो नंबर ऑफ शेयर्स निकालने पड़ेंगे, तो वहां पे हमने डिवाइडेड बाई क्या करा था, एसेट्स का वैल्यू। ऐसे यहाँ पे क्या हमें पैसे रिटर्न करना है तो return value divided by face value plus में प्रीमियम। तो छह सौ शेयर और एक शेयर की कीमत कितने हैं सर? सौ रुपए है। तो ऐसे देखा गया तो एक लाख रुपए का हमें टोटल रिडम्पशन का काम करना है। कितने का काम करना है सर? अगर मैं बात करूं, ये वाली बातें सारी चल रही है एसेट साइड को पॉइंट रख के, अब लाइबिलिटी साइड पे आ जाते हैं। सर साठ हजार रुपए का हमें क्या करना है सर? एक तो इक्विटी इशू ऑलरेडी हम कर चुके हैं क्योंकि फाइनेंस के पर्पज से, तो जितने कम बच गए चालीस हजार उसका जीआर कर दिया। अब इसको हम अगर आगे लेके चलें सर, सर आगे कहाँ लेके चले क्वेश्चन को, क्योंकि मुझे जनरल एंट्री करना है तो इसलिए दैट्स वाई मैं क्या करूंगा, ये सारी कैलकुलेशन आपको समझ में आ गई है पूरी अच्छे से, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ वैसे, क्योंकि मुझे जनरल एंट्री करना है और अगर कोई चीज़ मुझे बताना होगा तो मैं ऑलरेडी बता दूंगा, तो इसको मैं मिटा देता हूँ। मैं बहुत छोटी सी समरी पीछे से मैं लेता जाऊंगा क्योंकि मुझे तो लगभग लगभग याद ही हो गया है और होपफुली आपको भी याद हो गया हो ये कि क्या चाह रहा है एग्जामिनर हमसे इसमें। तो इसको हम हटा देते हैं और अब सीधा फटाफट से जनरल एंट्री, पहली जनरल एंट्री दिमाग में सोच लो सीआरआर बनाने की कैसे करेंगे। जीआर टू सीआरआर, सरप्लस भी यूज कर सकते हो, आपकी इच्छा के ऊपर है। चलिए इसको भी डिलीट मार दे भाई साहब।
चलिए पहली journal entry sir, general reserve to CRR, कितने रुपए से? चालीस हजार। हर बच्चे को ये एंट्री क्लियर होना चाहिए कहाँ से क्रिएट हो रहा है, ठीक है। अब बैलेंस शीट भी बनाओगे तो आपको पता होना जरूरी है, नहीं तो फिर गलत कर दोगे बैलेंस शीट में जाके आप। चलो अगली एंट्री, अब हम क्या करें, इन्वेस्टमेंट भेज दो या फ्रेश इशू कर दो। तो नंबर दो पे अगर फ्रेश इशू मैं शॉर्टकट में करूं तो सीधा मैं bank to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। तो भैया इक्विटी शेयर में साठ और ये बारह और बैंक में आ गए सेवेंटी टू। अब इन्वेस्टमेंट को बेच दो आप। सर इन्वेस्टमेंट बेचना था, हाँ बिल्कुल, उससे भी तो बैंक में पैसा आ रहा है। कितना आ रहा था बैंक अकाउंट में? थर्टी एट, और लॉस ऑन इन्वेस्टमेंट बारह हजार, और हमारे पास से इन्वेस्टमेंट चला गया पचास हजार। बहुत सारे बच्चों को लगेगा दो हजार ही लॉस है, जो कि गलत कर देंगे एग्जाम में। देखो गलती तो कहीं भी कर सकता है स्टूडेंट अगर ध्यान से नहीं पढ़ता है तो। इसके बाद तीसरी एंट्री ये भी कर दी हमने। अब क्या करते हैं सर, हाँ बोनस तो सबसे लास्ट में होगा। अब हम पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लेते हैं। भैया बारह percent preference share capital account debit, भैया एक लाख रुपए। अब तुम्हें सिक्योरिटी प्रीमियम भी मैं देने वाला हूं, अकाउंट डेबिट कितने, दस हजार टोटल। भैया तुम्हें दूंगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर, तुम्हें दूंगा मैं एक लाख दस हजार। आ जाओ और अपने पैसे ले जाओ एक लाख दस हजार। लेकिन उसमें से तो भैया दस प्रेफरेंस कितने, सौ तो भाग ही गए। तो भैया मैं दूंगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो पेमेंट दूंगा, अब दूंगा किसके हिसाब से, नौ सौ इंटू में एक सौ दस, यानी निन्यानवे हजार ही पेमेंट मैं कर पाऊंगा। ऐसा नहीं कि मैं पेमेंट नहीं कर सकता, कर पाऊंगा सिर्फ निन्यानवे हजार, और मैंने निन्यानवे हजार रुपए का पेमेंट कर दिया। अब रही बात sir security premium write off, question mark उठता है, कितने राइट ऑफ करेंगे, जितना आपने करा है यहाँ डेबिट वो सारा राइट ऑफ करना पड़ेगा। तो हमारे पास क्या सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा है, यहाँ पे तो पांच ही हजार है, और हमने फ्रेश इशू भी तो लिए थे बारह हजार रुपए, याद होगा ना, फ्रेश इशू से बारह हजार आए थे ना प्रीमियम, ये रहा। तो हमारे पास प्रीमियम में सफिशिएंट पैसा है अभी फिलहाल। तो मैं अगर प्रीमियम को राइट ऑफ करने की बात करूं तो प्रीमियम राइट ऑफ कैसे होगा sir, security premium to security premium, और कितने रुपए हो जाएंगे सर, पूरे दस हजार रुपए को मैंने राइट ऑफ कर दिया। अब बताओगे क्या मेरे पास प्रीमियम में नए बैलेंस शीट में जब जाऊंगा तो दिमाग में कैलकुलेशन करो कि कितना प्रीमियम में बैलेंस बचेगा, क्योंकि टोटल कितने हो गए पांच और बारह सत्रह, सत्रह में से कितने निकल गए दस, सात नए बैलेंस शीट में आपको नजर आएगा प्रीमियम। लेकिन अगर उसको भी बोनस में यूज कर लिया, क्योंकि बोनस में तो प्रीमियम यूज हो सकता तो वो भी नहीं बचेगा भैया। यहां तक समझ में आ गया, प्रेफरेंस शेयर का पंगा खत्म। अब बोल रहा है भैया बोनस दो, तो बोनस का क्या कंडीशन था, बोनस देने से पहले आपको पार्टली पेड अप को क्या बनाना पड़ेगा, फुल्ली पेड अप बनाना पड़ेगा कंडीशन। तो हमारे पास देखा जाए तो यहाँ पे शेयर्स भी कौन से हैं, पार्टली पेड अप, बीस हजार रुपए कम है कॉल्स इन एरियर। तो सबसे पहले हम इसको फुल्ली पेड अप बना देते हैं। तो इसके दो तीन तरीके से एंट्री बनाया था, तो वही कर लेते हैं। शेयर फाइनल कॉल टू, या तो बोनस शेयर कर लो या फिर आप ऐसे कर सकते हो, पहले जनरल रिजर्व, हमारे पास जनरल रिजर्व में कितना पैसा है भैया, दस हजार तो, अ, पच कितने थे हमारे पास जनरल रिजर्व में, पचास हजार से दिख नहीं रहा था, पचास में से चालीस निकाल ही लिए। अब हमें वहां बीस हजार देना है, तो एक काम करते हैं सरप्लस ले लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि इस वाले बोनस शेयर को देने के लिए हम सिक्योरिटी प्रीमियम या सीआरआर का इस्तेमाल नहीं कर सकते, बोनस में देखा था। तो हम एक काम करते हैं यार, ये ले लेते हैं सरप्लस। तो सरप्लस टू बोनस कितने रुपए सर, बीस हजार रुपए की जरूरत है हमें, सिर्फ कितने की जरूरत है, बीस हजार। ठीक है, आप दिमाग में कैलकुलेशन भी लेना, चलो मैं कर लेता हूँ। हमारे पास एसपी में कितने पैसे थे, पांच हजार, सर प्लस हो गए एसपी में न्यू वाले आए, एन लिख रहा हूँ, कितने आए बारह, टोटल साहब एसपी में कितने हो गए सत्रह, और उसमें से माइनस में हमने एसपी को राइट ऑफ कर दिया, डब्लू कर देता हूँ दस, तो एसपी में कितने बचे सात। अभी बैलेंस शीट बनाएंगे नोट में तो पता ही चल जाएगा। इसके बाद अब बोनस इशू करना है। सर बोनस इशू करने के लिए बोल रहा है कि पांच वालों को हम एक देंगे, तो पहले तो शेयर तो पता करो कितने हैं। तो शेयर मैं पता करने गया तो शेयर कितने मिले सर, हमारे पास पहले से कितने शेयर थे अगर देखा जाए तो दो लाख यानी दो हजार पहले से, दो लाख थे ना, तो पहले से कितने थे साहब दो हजार, और छह सौ हमने और इशू कर दिया, क्योंकि बोनस शेयर की बात क्या कह रहा है, कहता है कि आफ्टर रिडम्पशन, रिडम्पशन के बाद the director decide issue one bonus share, यानी रिडम्पशन के बाद बोनस डिसाइड कर रहा है। तो इसका मतलब फ्रेश इशू तो रिडम्पशन से पहले ही हो गया था, तो अब वो भी इंक्लूड करना होगा। छोटे छोटे से यहाँ पे पॉइंट्स होते हैं, लॉजिकल पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद कितने आ जाएंगे सर ये छब्बीस सौ। इसने क्या कहा, एक पांच के बदले, तो डिवाइड बाय पांच इंटू में एक, कितने बन गए, क्या क्या बार आएगा पांच सौ बीस। कितने बोनस शेयर इशू करेंगे पांच सौ बीस। पहले ये देख लो। अब पांच सौ बीस शेयर बोनस इशू करेंगे तो पांच सौ बीस के लिए हमें कितने रुपए चाहिए सर, पांच सौ बीस इंटू में सौ, यानी हमें चाहिए बावन हजार, फिफ्टी टू थाउजेंड का इंतजाम करना है, जिसमें से हमारे पास सीआरआर में फोर्टी है और सिक्योरिटी प्रीमियम में सिक्सटी है। तो देखो सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने पड़े हुए थे सात हजार, और सर सीआरआर भी यूज हो सकता है, कितने पड़े हैं चालीस, सैंतालीस, और कितने चाहिए पांच हजार। क्या सरप्लस में पांच हजार मिल जाएंगे?
सरप्लस की कैलकुलेशन देख लो, कंफ्यूज क्यों होना। हमारे पास सरप्लस कितने थे? चालीस, जिसमें से माइनस यूज कितने कर लिए? बीस, बचे कितने? बीस, लॉस कितने हो गए? बारह, वो भी तो जाएगा, तो बचे कितने? सरप्लस में आठ है, तो हमें सरप्लस के लिए चाहिए कितना यहाँ पे? पांच ही तो चाहिए, तो ले लो सरप्लस। और टू बोनस कितने का? फिफ्टी टू। आ जाइए अब bonus issue to to equity share capital कितने? फिफ्टी टू। किसी बच्चे को कोई भी जनरल एंट्री में डाउट है तो बताइए, हमने सारा का सारा जनरल एंट्री कर दिया है। वैसे लॉस ऑन इन्वेस्टमेंट की जगह पे ना यहाँ पे हमें वर्ड यूज करना चाहिए सरप्लस। यहाँ पे वर्ड वैसे लिख दिया, नहीं तो एक और एंट्री करना पड़ जाएगा कि भैया लॉस ऑन इन्वेस्टमेंट को कैसे करेंगे, surplus to loss on investment. जो लॉजिकली और एक्चुअल होना चाहिए वो मैं करके दिखा रहा हूँ, नहीं तो नहीं भी करेंगे तो चल जाएगा वैसे तो। हाँ sir, partly fully paid, sir partial to fully paid up करेंगे, बिल्कुल। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है, बट सर फुल्ली पेड भी करेंगे, बिल्कुल सही है, पहले कर दिया। सी आर आर चालीस हजार बता दिया, बता दिया। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है बताइए, बताइए। सी आर आर में सी आर आर ये, ये सी आर आर ये है ना हमारे पास, हाँ तो चालीस यूज कर लिया, हमें फिफ्टी टू चाहिए था। अब बताओ बैलेंस शीट में सी आर आर यूज दिखेगा नहीं, क्योंकि यूज कर गया। ठीक है, अब बैलेंस शीट भी बना लें आपके लिए, चलो बैलेंस शीट भी बना लेते हैं। मैं एक मेरे लिए तो बेनिफिशियल वही है कि मैं बैलेंस शीट को क्या कर लूं, कॉपी, ताकि काम क्या हो जाए आसान। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के आपको टेन ईयर में बड़े सारे सवाल मिल जाएंगे, ध्यान रखिएगा, तो आपको करना जरूर है वो। कहाँ थे भैया हम? हम्म, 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 हम्म। यही कर रहे हैं, नहीं ये रहा।
ये रहा आपके सामने बैलेंस शीट और इस पूरे जर्नल एंट्री को ध्यान में रखते हुए बैलेंस शीट बनाएंगे। तो बैलेंस शीट के अंदर सबसे पहले हमारा होता है sir share capital, where capital, सब कुछ लिख लेते हैं। और मैं बैलेंस शीट भी कॉपी कर लूँ क्या क्वेश्चन में, ठीक रहेगा, क्योंकि बच्चे बाद में फिर ना कंफ्यूजन मुझे ही हो जाती है कि ये क्वेश्चन कराए कि नहीं कराए। चलो सामने रहेगा बैलेंस शीट तो फटाफट कर लेंगे। ये रहा आपके सामने, इससे बस कॉपी करना है और मैं नोट बना लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, कि नोट तो चाहिए ही चाहिए, कितने सारे काम हुए हैं, तो बेसिकली कितने नोट चाहिए सर, देखते जाएंगे जितने बनेंगे। ओहो ये पूरा कॉपी होगा, चलो हो गया कॉपी। आ जाते हैं, सबसे पहले हम ले लेते हैं नोट नंबर वन, क्या सर, शेयर कैपिटल, ठीक है ना। और शेयर कैपिटल में सबसे पहले आ जाता है हमारा equity share capital, that is हमारा दो लाख रुपए का, प्लस फ्रेश इशू। मैं रफली लिख रहा हूं आपको क्योंकि इसका एक्चुअल फॉर्मेट फाइनल अकाउंट में बताऊंगा। वैसे तो आपको वीडियो बच्चे बोल रहे हैं इसमें से हट गई, मैं दोबारा डालूंगा इसमें। एक्चुअल फॉर्मेट मैं फाइनल अकाउंट के अंदर आपको बताऊंगा कि कैसे होता है कि आपको, अ, authorise capital, subscribe but not fully paid up and सारी चीजें। फ्रेश इशू कितने की है सर, हमने सिक्सटी थाउजेंड, याद है आपको? तो टोटल कितने हो गए ये साठ हजार। अब सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल बचा क्या, पहले कितना था एक लाख, हमने माइनस रिडीम कर दिया कितने का, तो बचे कितने, तो सर बस ये तो यही बचे दो साठ। आ जाओ जी नोट नंबर वन दो साठ, करेक्ट। अब note number two reserve and surplus, इधर आ जाते हैं। नोट नंबर टू रिजर्व, सबसे पहले जनरल रिजर्व कितने का है साहब, पचास हजार, इसमें से माइनस क्या कर दिया सी आर आर, कितने का, चालीस हजार। और कुछ माइनस किया गया इसमें से जनरल रिजर्व में से, नहीं किया, बचे कितने दस हजार। सरप्लस कितने हैं सर, चालीस हजार, इसमें से माइनस क्या किया सर, एक तो बोनस बीस और फिर से बोनस पाँच, बारह नहीं किया, और फिर लॉस बारह हजार। तो अब कितने बचे सर, दो हजार, लो जी दो बच गए। सिक्योरिटी प्रीमियम कितने थे, सिक्योरिटी प्रीमियम सर पचास हजार थे। सिक्योरिटी प्रीमियम में से क्या माइनस किया हमने? प्लस पहले कर लेते हैं। सिक्योरिटी प्रीमियम आए कितने? बारह। बचे कितने? सत्रह। सत्रह में से राइट ऑफ हो गया कितने? दस हजार। फिर उसमें से हमने यूज कर लिया बोनस के लिए कितने? सात हजार। तो बचे कितने? जीरो। सिक्योरिटी प्रीमियम में कुछ बचा ही नहीं। मैं तो सारी चीजें करके बता रहा हूँ आपको, बस क्वेश्चन याद में होना चाहिए। आपका कॉर्पोरेट अकाउंट तभी आप पढ़ के समझ सकते हो, क्वेश्चन पढ़ा आपके दिमाग में पूरा क्वेश्चन मतलब पिक्चर बन जाना चाहिए कि भैया ये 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 करना है, फिर फटाफट फटाफट हो जाएगा। नहीं तो फिर गलती करना तो तय है कहीं ना कहीं। और गलती में मैंने पेपर दिखाया था शायद आपको कॉर्पोरेट का, मार्क्स मिलेगा नहीं। आप सोचोगे सर पाँच तो मिल जाएगा, पाँच भी नहीं देंगे फिर वो। कितने हो गए ये? दस और दो बारह हजार। नाउ रिजर्व एंड सरप्लस में नोट नंबर टू बारह हजार। चलिए sir, creditor non current liability है नहीं, छोड़ देते हैं इसको ऐसे, बस नोट को डिलीट कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने पहले बना रखा है, पहले मैंने बता चुका हूँ। अब क्रेडिटर आ जाते हैं, ट्रेड पेबल। ट्रेड पेबल कितने का है? ऑलरेडी एटी फाइव का है, बस, और तो कुछ है नहीं। और सर, और सर, और सर, और सर, अरे शेयर कैपिटल में गड़बड़ हो गया, इसमें बोनस तो जोड़ा ही नहीं। देखते हैं लाइव में बताया किसी ने, सर बोनस नहीं काउंट किया। देखो लाइव में बच्चे बता देते हैं, आप सब नहीं बता पाते। क्या गड़बड़ हो गया यहाँ? बोनस कितने? फिफ्टी, फिफ्टी टू था ना, हाँ, तो अब दो साठ और फिफ्टी टू और कर दो तो तीन बारह, हाँ छः पाँच ग्यारह, तीन बारह ना, आ जाइए जी तीन बारह, किधर गया किधर गया, इसको हटा के तीन लाख बारह हजार। चलिए sir, property plant and equipment खुद क्वेश्चन कह रहा है तो दो नब्बे। सर इंटेंजिबल एसेट्स में क्या आ गया हमारा? इंटेंजिबल नहीं होता, इन्वेस्टमेंट अलग से बनाना पड़ेगा, यहाँ पे है नहीं हमारा इन्वेस्टमेंट का, तो हालांकि मैं यहीं बना देता हूँ, यहीं पे आता है सी पार्ट इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट कितने बचे सर? फेस वैल्यू पचास हजार और वैसे बचे चालीस। और क्या बचा सर? स्टॉक पूरा बच रहा है हमारा, तो इन्वेंट्री कितने का है? पचास। सर डेटर पूरा बच रहा है, तो डेटर कितने का है? चालीस। अब कैश का पंगा, कैश कुछ बचा है या सब दे दू के बराबर कर दिया हमने? हाँ, लॉस कहाँ था एसेट्स में?
अब कैश का एक बार नोट बना के दिखाना पड़ेगा कैश का आपको मुझे, कैश के लिए, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के लिए। सबसे पहले फ्रेश इशू से पैसा आया कितने, 72,000 प्लस इन्वेस्टमेंट बेचने से आया कितने आए, 38,000। टोटल पैसा कितना हो गया, एक दस। मैंने प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट कर दिया कितने, 99, क्योंकि बाकी तो मिले ही नहीं ना, तो कितने बच गए 99 पेमेंट करने के बाद, बारह या ग्यारह, ग्यारह हजार। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में आ जाएंगे 11,000। नहीं समझ में आया? बताइए, यहां तक किसी को डाउट? अब जो 100 प्रेफरेंस शेयर होल्डर है जिसके पैसे नहीं दिए 11,000, उसको कहां रखेंगे? क्या वो प्रेफरेंस शेयर रिजर्व शेयर कैपिटल में ही रह जाएगा या फिर कहीं और? सोचिए आप कहां जाना चाहिए, दिमाग लगाइए, इतने मैं टोटल कर देता हूं। 3, हाँ समझ में आया मेरा क्वेश्चन क्या है? 4 9, समझ में आया मैं क्या कह रहा हूं? तो जब कभी भी ऐसा होता है ना कि हमारे पास ऑप्शन होता है कि किसी के पैसे देने वो लेने नहीं आ रहे, तो उसको हम डाल देते हैं करंट लाइबिलिटी के अंदर, कि जब भी आ जाएगा मांगने के लिए हम दे देंगे फट से, ले ले भाई पैसा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में डाल नहीं सकते कि भाई अब तू आया नहीं तो अब तेरे को 2 साल बाद ही दूंगा मैं, ऐसा तो होगा नहीं। हमने डाल दिया कि भाई अभी नहीं ट्रेसेबल है, जब होगा तब कर देंगे। तो अब 11,000 रुपए एक यहाँ पे भी अदर करंट लाइबिलिटी के अंदर डालना पड़ेगा। ये बात समझ में आई आपको? आ गई समझ में क्या कह रहे हैं? अब टोटल करिए कितने, और नीचे का भी करिए ये वाला, ये 431 आ रहा है, कितना आ रहा है बताइए, कितना पेमेंट आ रहा है? कुछ और तो नहीं रह गया? बोनस इशू हो गया, इसका भी टोटल चेक कर लेते हैं। 460, ये ठीक है। हमने कहीं ना कहीं टोटलिंग में मिस्टेक की है, एक बार देख लो आप। क्या 11,000, हाँ 3 आएगा, एक मिनट रुकिए, ये 3 आएगा ना, लॉस भी यहाँ पे दो ही दिखाओगे, अभी समझाते हैं। लॉस दो, चालीस माइनस सत्ताईस, तेरह, तेईस, इसको लिखो तेईस, तीन बारह प्लस तेईस पचासी प्लस ग्यारह, चार इकतीस, और नीचे भी यही आ रहा था ना शायद। अभी समझा देते हैं वो लॉस क्यों मिस्टेक हो गया हमसे। चलो अब देखो लॉस वाली एंट्री पे आ जाते हैं पीछे, पहले इसको कवर कर लेते हैं। यहाँ पे ना, यहाँ पे ऑलरेडी ये अस्सी हजार का दिखा रहा है, ठीक है, और दैट इज बुक वैल्यू, यानी जब ये बैलेंस शीट बना तो ये जब अस्सी हजार दिखा रहा है तो दैट डे तक के बैलेंस शीट में ऑलरेडी वो बीस हजार अपने लॉस को बुक कर चुका होगा। जैसे कि आपने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का बनाते थे तो जब फ्लक्चुएशन होता था तो पहले से ही बुक कर चुका है वो जो बीस हजार था। तो हमें जो लॉस लेना है यहाँ पे वो सिर्फ फ्रेश वाला जो दो हजार है वो लेना है। तो मैं यहाँ पे भी क्या करना चाहता हूँ सर, दो हजार, और हमारे बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट है कितने का सर, बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट है हमारा चालीस का, तो इसलिए हम इसे यहाँ पे क्या ले लेंगे, चालीस ले लेंगे, और कोई भी करेक्शन कहीं लगने की जरूरत नहीं है। हाँ, यहाँ पे एक पॉइंट और है क्वेश्चन में कि सर जो पार्टली पेड अप था उसके लिए उससे पैसे मांगते तो वो भी दे सकता था। कहीं भी क्वेश्चंस में ये वर्ड नहीं बोला कि पार्टली पेड अप को आप बाय वे ऑफ बोनस के थ्रू आप क्या कर दो, फुल्ली पेड अप, नहीं बोला हुआ। हमारा ये अजम्पशन है कि हमने पार्टली पेड अप को बाय वे ऑफ बोनस हमने फुल्ली पेड अप कर दिया है, इसलिए हमने यहाँ पे बोनस के थ्रू किया है। अदरवाइज आप इससे पैसे भी मंगवा के कर सकते थे, ठीक है ना। तो दोनों ऑप्शंस अवेलेबल। अगर आप पैसे मंगवाते तो उस सिचुएशन में आपके पास जो बैलेंस है यहाँ पे वो ग्यारह हजार के जगह पे आपको बीस हजार वो भी देते कॉल्स इन एरियर वाले, तो ये इकतीस हजार हो जाता, और ये रिजर्व हमारा जो तेईस है वो बढ़ के ग्यारह हजार और भी बढ़ जाता और यहाँ पे रिजर्व में ऐड हो जाता, ठीक है। सर सरप्लस की कैलकुलेशन एक बार और बता दो। सरप्लस की कैलकुलेशन देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास जनरल रिजर्व में पहले से पचास हजार है, हालाँकि यहाँ पे दिख नहीं रहा, मैं लिख देता हूँ, यहाँ पचास हजार मिसिंग है, ये पचास हजार है, मैंने पहले भी दो बार बता दिया है। उसमें से हमारे सीआरआर में चले गए चालीस हजार, तो हमारे पास बचा कितना सर, दस हजार। सर सरप्लस में ऑलरेडी हमारे पास चालीस हजार दे रखा है, जिसमें से बोनस जो कि हमने फुल्ली पेड अप करा था, जिसको क्या करा था, फुल्ली, वो बोनस यूज किया हमने। तो बाकी पाँच हजार रुपये बोनस कौन से, जो कि हमने नॉर्मल वन इस टू फाइव वाला जो हमने करा था कि पाँच के बदले एक देंगे वो वाला। इसके बाद लॉस दो हजार इन्वेस्टमेंट पर वो सब माइनस करके तेरह, तो तेईस हजार बच गए। वो तेईस हजार उठा के हमने नोट नंबर टू के अंदर लिख दिया। और इसको नोट नंबर हम क्या दे दें सर, थ्री, और इसको नोट नंबर दे देते हैं हम, यहाँ पे भी चेंज करना होगा ना, नहीं यहाँ तो ठीक ही है, इसको भी थ्री दे देंगे, ठीक है। और ये ग्यारह हजार क्यों आया ये भी मैंने बता दिया। सर एरियर का अमाउंट कैसे आया, एरियर का अमाउंट कैसे आया? कॉल्स इन एरियर का अमाउंट जो है वो हमने, कंपनी ने अपने पॉकेट से पैसे पे कर दिए हैं, जो हमारा ये एंट्री बताता है। कौन सा एंट्री बताता है हमारा, सरप्लस टू बोनस। ये इसके दो तरीके से कर सकते थे आप, चाहते सरप्लस टू बोनस, एक हमने एस, एक और तो एंट्री था इसका कहाँ गया, अरे ये तो रह गया, एक एंट्री और रह गया भाई, सही बोल रहे हैं बच्चे। सरप्लस टू बोनस, एक bonus to calls in arrear, bonus to calls in arrear या बोनस टू इक्विटी, एक एंट्री मिसिंग हो गई भैया, bonus to equity share capital, ठीक है ना, जो कि बीस हजार, ठीक है। सिखा, यहां तक किसी बच्चे को डाउट क्लियर? लीजिए ये क्वेश्चन देखते हैं एक बार क्या कहता है। Amount proceeds partly paid up finance, इसे होमवर्क में करना है आपने, आपके बुक में है ये, होगा जरूर। Under the term there issue preference share redemption premium at five percent, इसे होमवर्क में करिएगा ट्राई। ये हम कर चुके हैं, ये भी हम कर चुके हैं, ये वाला कर लिया हमने, वो सेम क्वेश्चन ही आ रहा है, ये भी कर चुके हैं। कन्वर्जन हम बाद में करेंगे, वन इस टू टेन वाला बाद में करेंगे। सिक्योरिटी यूज इक्वेशन अगली क्लास में हम ये वाला टॉपिक करेंगे, अगली क्लास मतलब कल ही ये वाला करेंगे, इक्वेशन मेथड। इक्वेशन मेथड के बाद और एल्जेब्रिक इक्वेशन, ये अगली क्लास का टॉपिक है, ठीक है ना।